गुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद अदर केमिकल्स होते हैं, तो अदर केमिकल्स में energy store होती है, और जब बैर्टरी डिस्चार्ज होती है, तो इनर्जी जो केमिकल्स इनर्जी store हो गई थी, वो ही convert होती है electrical energy में, तो electrochemical cell is a device which converts chemical energy into electrical energy, हमने दो मेटल लेली एक लेली जिंग जिंग का रिडेक्शन पोटेंशियल है इतना और कॉपर का रिडेक्शन पोटेंशियल है इतना अब देव हुआ कोपर का रिडेक्शन पोटेंशियल जादा है तो कॉपर का होगा रिडेक्शन कल वाले लेक्शर में हमने आपको समझाय कि जिस metal का reduction potential ज्यादा होता है उसका reduction होता ये copper IRN है और ये आइन होते है WITH कि यह बन रहा solid इस solution में वा कौपर इस रॉट में अचार और तरंके वो हट है वो आयन गए उन्होंने इस रॉड से दो इलेक्ट्रोन निकाले तो इस रॉड पे आ गया positive charge और वो copper iron neutralize होके इसी के उपर हो गए deposit तो इस रॉड की thinness बढ़ना शुरू हो जाए थी इसके चारों तरफ के copper iron तो remove हो गए sulfate iron बचे और sulfate iron पे minus charge होता है तो भी negative sign appear हो रहा है यह rod positive होई क्योंकि इससे electron खीचे इसने copper अब zinc का oxidation होगा तो solid zinc आ गई solution में ions जो होते हैं वो solution में होते हैं इस zinc की rod की thickness कम होना शुरू हो जाएगी क्योंकि zinc dissolve हो रही है zinc यहाँ पर आया यहाँ पर आया zinc plus plus को positive charge आ गया और दो electron उस rod में छोड़ा आया तो वहाँ negative charge आ गया तो यह rod होगे negative और यह solution के चारओ आ गया positive charge zinc anode है और copper है cathode तो this is known as cathodic compartment and this is known as anodic compartment यह anode है इसलिए इसको हमने बोला है anodic compartment अब सोचो आप यह rod इसमें डिजॉन हो रही है इसका मत्तब है कि इस compartment की concentration बढ़ रही होगी increase हो रही होगी concentration of anodic compartment increases यहां पर घुली हुई चीज जाकर यहां deposit हो रही है है कि left में anod लिखते है और right में cathode यह cathodic compartment यह anodic compartment anod की thickness कम होती है dissolve हो रही है rod cathode की thickness बढ़ती है electrons का फिलो हो रहा है anod से cathode की तरह और current का फिलो हो रहा है cathode से anod की तरह की मैंने character I से represent कर रहा है यह current तो यह हो गया electrochemical cell it is a device which converts chemical energy into electrical energy यह वो device होती है जो chemical energy को electrical energy में convert करती है अब यह जो को reduction हुआ और यह oxidation हुआ इन दोनों को add कर लेंगे तो redox reaction निकलके आई ही copper iron अब आगे आके हम यह लिखा नहीं करें कि यह echoes में है ions echoes में होंगे j यह और यह यह हो गई redox reaction यह इसी को हम बोलते है net cell equation electrons का टुए 2 तो यह value हो गई n small n जितने भी electrons से ट्रांसपर होते हैं उसको small n से रिप्रिजेंट करते हैं इतना clear हो गया it is a device which converts chemical energy into electrical energy हमको पता है कि जिसका reduction potential बड़ा होता है उसका reduction होता है और वो कैफोर बनता है जिसका reduction होगा वो कैफोर बनेगा अब देखो बड़ा हो कल मैंने आपको कुछ reduction potential लिखे थे और अहां तब आदे पेपर पे लिख लेना मैं फिर लिख रहा हूं कॉपर का reduction potential 0.34 बोल्ट है जिंग का reduction potential 0.76 मैगनीशियम का यह आपको एक्जाम में गिविन हों 2.37 सिल्वर का 0.80 0.1 और यहाद कर लेते हैं iron का बागी तो जो भी हों hydro का 0 होता है 0.44 बोल्ट में गिविन है अब मैं question लिख रहा हूं 5T and cathode anode and right net cell equation जब अभी नो हमने example दियाता है यह जिंग की रॉड ली थी इधर कॉपर्टी रॉड ली थी कॉपर सर्फेट था यहाँ पर बोल्टे रवला होगा standard state में 0.34 और यहाँ minus 0.76 तो difference मिखा लेंगे वो ही होगा E not standard E not बड़ा बाला नुमर minus छोटा बाला बड़ा बाला है यह और minus यह 0.76 यह आएगा 1.1 volt यानि cathode का reduction potential minus anode का किसी भी cell का standard state में voltage इतना होगा तो उसका simple फालूला है standard reduction potential of cathode minus standard reduction potential of anode यह एक फालूला है सिर्व रहेगा reduction potential है reduction potential ही minus होता है वैसे cathode पे reduction होता है और anode पे oxidation अब देखों हम यह भी पैचान लेंगे कि कौन cathode है कौन anode है जिसका reduction होगा वो cathode और जिसका oxidation होगा वो anode कितने electron का ढूंगे और anode reduction और oxidation मालिए cathodic और anodic reactions को जब आप add कर दोगी तो आजाएगी redox reaction उसको हम बोलते है net cell equation यह value आप note कर देने पेपर के अब कुछ हमने question देती है A B C D E F G H I J हमने लिया पहले copper J copper magnesium copper iron copper silver zinc magnesium zinc iron zinc silver फिर है magnesium और iron फिर है magnesium और silver फिर है iron और silver यह questions है मैं पहले एं पार्ट करना हूं बच्चुर यह question आप कर लेगा अपको आज यह अंकर रोज की रोज करना है आप इन दो को compare करोगे और यहां पर आजाओगे आप देवो copper और j किसका reduction potential है copper का इसका मतलब यह हुआ कि copper का reduction होगा और जब भी reduction होगा तो copper लेगा 2 electron और अगर देने का नमपर आएगा oxygen होने का तो 2 देगा और लेने का आएगा तो 2 लेगा similarly zinc 2 का transfer करेगा silver एक का करेगा कभी भी electron लेगा तो एक और देगा तो भी एक इन दोनों में reduction copper का होगा तो copper का करवाओ reduction zinc ता oxidation अब मैं यह लिख नहीं राहूं कि यह aqueous में होंगे और यह solid यह aqueous में और यह solid यह electron कट हुए n की value हो गई 2 लिखने का style same रहेगा इनको end करो यह aqueous this is net cell equation इसको क्या बोलोगे overall cell equation के क्या होता है equilibrium constant की तरह इंका है equilibrium constant तो नहीं होता है equilibrium constant तो तब बोलोगे जब प्रोड़क्ट की morality अपाँ एक प्रोड़क्ट में यह नहीं लिया जाएगा कोपार क्योंकि यह solid है और हम तो पता है यह given होगी upon reactant में यह भी यह जाएगा तो कि यह solid है क्यों लिया जाएगा सिर्फ copper this is k के आ गया next cell equation आ गई यानि हमारी आ गई next cell equation आ गई kे आ गया n आ गया reduction हुआ copper का तो cathode बना copper anode बना zinc अग e naught तो simple सा formula है बच्चों यह बाला reduction potential of cathode minus reduction potential of anode cathode है copper औप copper का है 0.34 anode है zinc minus 0.76 अब इसको solve कर लोगे 1.1 volt यह हमने k निकाल दिया e naught निकाल दिया n निकाल दिया कौन cathode है कौन anode है यह बता दिया और next cell equation भी लिख दी यह मैंने part करा a अब मैं आपको part करके दिखाना हूं बच्चो D कौन सा वारा D बहुत दिखान से सुनना बस मैं दोई बता हूंगा बात की सब आपको करना यह है silver यह है copper आप देख रहे हो कि copper का है 0.34 reduction potential और silver का है 0.80 कौन सा नमबर बढ़ाए 0.80 तो silver का होगा reduction और silver में एक electron का लेंदेन होगा तो silver का करपा हो reduction अब मैं दिने राउंग यह एक्वसेंच और यह solid है copper का oxidation है अब बच्चो नमबर ओफ इलेक्ट्रों से हाँ पर इकपोल नहीं है यहाँ पर बना है और यहाँ पर 2 है तो इलेक्ट्रों इकपोल करने के लिए इसको 2 से multiply करने पड़ेगी पाइले से जले सुनते आगा तू से multiply करते पूरी प्रसन को औरोगे ते इलेक्ट्रों से इलेक्ट्रों कट हुए यह होगी एंड इन दोरों को एड़ी करते लोग अब के निकालों को क्योंकि यह सॉलिट है अब इतना दो इस copper की नहीं लोगे क्योंकि यह सॉलिट है silver की concentration होगे morality और उसका लगा दोगे square क्योंकि यहां के coefficient 2 लगा हुआ है Cathode जिसका reduction हुआ यानि silver Anode जिसका oxidation हुआ यानि copper E0 reduction potential of cathode minus reduction potential of anode Cathode है copper sorry silver और यह है 0.34 Solve कर दो बैच्चों जो भी आए mathematics के साबसे यह हो गया E0 इतने bold मैंने दो question कर दी है बागी यह सारे आप करोगे एसे लेकि एच्चे तक कुपी पर रफ कॉपी पर फियर पर नहीं करना आए रफ कॉपी पर करोगे और इन सबके answer लिख के group में send करोगे जैसे इसका answer आया हमारा 1.1 इसका आया point 46 तो इस step से आप answer लिख के solve करोगे इस step से answer लिख से मुझे पता लेगे कि आप तग रहे हो आपकी तरफ से गर reaction नहीं आएगी तो फिर मैं कोई reaction करना बन करूँगा मैं तभी पढ़ूँगा जब आप respond करोगे जो बच्चे respond नहीं करेंगे उनको गुरूप से मजभूरी में मुझे remove करना पढ़ेगा तो आज आपके 10 वजी तक या 11 वजी तक इन सबके answer आपके आज आने जीए जिससे कि सब एक दूसरे से क्रॉस्टेट भी कर लोगे इतना काम बच्च्वाब को करना है तो आज मैंने बहुत जाना ही पढ़ाया है लेकिन मैंने यह homework दिया है और यह आगे से घंटे का है लिखने में इस्टाइल फिर को सेव रहेगा पहले बैट साइल एकोईशन फिर उसकी प्रॉपरिटीज और उसके करेक्रेक्रेस्टिक्स भूर प्रॉपरिटी हो गई और उसके यूजिज एप्लिकेशन और नस्ट सेट इनल सेल इकोईशन उसके बाद इसकी नेस्ट ऑपिकानास भोंगे पोरोजन भी इसी में है प्राइमरी और सेकेंट्री सेल भी इसी आज का हमारे ली लेक्चर 2 है दस बज़ें तक या ग्यारा में तक जित बच्चों के आज़र नहीं आएंगे आज मैं बच्चों उनको गुरुप से रिमोव करूँ थैंक यू